हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? होप कि आप सब लोग बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों आज हम लोग अपने Partnership के थर्ड टॉपिक को डिस्कस करने जा रहे हैं, जिसका नाम है Limited Liability Partnership and difference between LLP and Partnership. दोस्तों आपको मैं बता दूं कि आप लोग जो Partnership पढ़ते हो उसको जनरल Partnership बोलते हैं। इंडिया के अंदर दो टाइप के Partnership बिजनेस चलते हैं। एक होता है जनरल Partnership जो कि 1932 एक्ट के हिसाब से काम करता है, ठीक है ना, इंडियन Partnership एक्ट 1932। दोस्तों एक तो और Partnership है जिसका नाम है Limited Liability Partnership एक्ट, क्या बोलते हैं, 2008, ठीक है ना, जो कि 2008 में आपका आया था। अब दोस्तों दोनों में डिफरेंस क्या है, और जब एक एक्ट पहले से था, एक कानून पहले से था, तो दूसरे के आने की क्या ज़रूरत थी, ये दूसरा Partnership का बिजनेस का कानून क्यों आया, ठीक है। आपको मैं बता दूं दोस्तों, इसके पहले जो Partnership बिजनेस इंडिया में चल रहा है आज के टाइम पे, जो कि 1932 के हिसाब से है, उसमें एक बहुत बड़ी दिक्कत है, बहुत बड़ी डीमेरिट है। क्या डीमेरिट है वो भैया, उस बिजनेस के अंदर पार्टनर्स की जो लायबिलिटी होती है ना, वो अनलिमिटेड होती है। इसका मतलब कि अगर बिजनेस में कभी नुकसान हो जाए तो पार्टनर को अपनी पर्सनल प्रॉपर्टी बेच के उस नुकसान को चुकाना पड़ता है। मतलब मान लो कि कल को अगर बिजनेस में नुकसान हो जाए तो पार्टनर्स को अपनी जो भी पर्सनल प्रॉपर्टी है उसको बेचना पड़ जाएगा, ठीक है ना, पूरा नुकसान चुकाने के लिए, ठीक है। लेकिन दोस्तों इसी कारण से बहुत सारे लोग क्या करते थे कि Partnership का बिजनेस नहीं करते थे, उनको डर लगता था। तो उसी को देखते हुए उस कमी को दूर करने के लिए एक नए टाइप का बिजनेस आया जिसको हम लोग Limited Liability Partnership बोलते हैं। इसमें क्या है कि Partnership बिजनेस में बहुत सारे फीचर कंपनी वाले दिए गए हैं। देखो कंपनी वाले फीचर दिए गए हैं, कंपनी नहीं है, कंपनी अलग बिजनेस होता है और Limited Liability Partnership बस के अंदर बहुत सारे कंपनी के फीचर दिए गए हैं, ठीक है ना, ओके। है ये Partnership का बिजनेस, ओके। तो अब देख, जिसको हम लोग एलएलपी बोलते हैं, Limited Liability Partnership 2008, ठीक है। दोस्तों इसके बारे में पढ़ते हैं हम लोग, ठीक है। ये तो आपको समझ में आ गया कि ये Limited Liability Partnership बिजनेस होता क्या है, जहां पे पार्टनर्स की लायबिलिटी क्या होती है, लिमिटेड होती है। मतलब कि भैया अगर नुकसान होता है तो सब कुछ बेचना नहीं पड़ता है, जितना आपने गारंटी वारंटी दिया था उतना ही आपको देना पड़ेगा, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर ध्यान दीजिए कि Limited Liability Partnership, the Limited Liability Partnership in India came into existence with the enactment of the Limited Liability Partnership Act 2008। मतलब कि 2008 में इसका कानून पास हुआ। मैं आपको बता दूं दोस्तों कि ये कानून स्टार्ट हो चुका था 2000 के अंदर, ठीक है ना, सन 2000 में ही भैया ये स्टार्ट हो चुका था, लेकिन इसको लागू होते होते पास होते तो 2008 लग गया, ठीक है ना। तो इसका जो एक्ट है वो 2008 है, ठीक है ना, okay. Which lay down the law for the formation, जिसके अंदर बताया गया है कि भैया कैसे Partnership बिजनेस बनेगा, कैसे उसको रेगुलेट किया जाएगा, ठीक है ना, ओके। मतलब कि Limited Liability Partnership एक्ट के 2008 के अंदर बताया गया है कि भैया Limited Liability Partnership बिजनेस कैसे बनेंगे, कैसे उसको गवर्न किया जाएगा, सब कुछ इस कानून के अंदर बताया गया है। डेफिनेशन क्या है, Limited Liability Partnership means partnership formed and registered under this act. अगर कोई भी Partnership का बिजनेस इस कानून के अंदर अपना रजिस्ट्रेशन करवाता है तो उसको हम लोग Limited Liability Partnership बोलेंगे, ठीक है ना। ओके, अगर इसमें नहीं करवाता है तो उसको नॉर्मल या फिर जनरल Partnership बोलेंगे, ठीक है। अब दोस्तों इनके कुछ यहाँ बताए गए हैं nature of Limited Liability Partnership. Nature का मतलब होता है कुछ फीचर्स, कुछ खासियत। पहला खासियत है Limited Liability Partnership is a body corporate. दोस्तों बॉडी कॉर्पोरेट का मतलब होता है कि ये कंपनी की तरह होते हैं, इनकी अपनी खुद की पहचान होती है। Formed and incorporated under this act. भैया इसमें ना एग्रीमेंट की कोई जरूरत नहीं होती है, इसमें आपको भैया रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ता है, ठीक है ना। It is a legal entity, ये एक कानून के सामने क्या है, एक खुद की इसकी पहचान होती है। Separate from of its partner, मतलब कि पार्टनर अलग होते हैं और ये बिजनेस अलग होता है। मतलब कि देखो जो जनरल Partnership होता है, जो हम लोग पढ़ते आए हैं आज तक, उसमें क्या होता है, पार्टनर और बिजनेस दोनों एक लोग होते हैं। लेकिन जो Limited Liability Partnership है इसमें कंपनी का फीचर है legal entity, separate legal entity, जिसके हिसाब से पार्टनर्स अलग होते हैं, बिजनेस क्या बोलते हैं अलग होता है इनका, ठीक है ना। Okay, Limited liability shall have a perpetual succession. दोस्तों इसका मतलब होता है इस बिजनेस की जो लाइफ होती है वो अनलिमिटेड होती है। अगर मान लो सारे पार्टनर मर गए तो भी बिजनेस के ऊपर कोई नुकसान नहीं आएगा, ठीक है ना। ये फीचर कंपनी का है, ये परपेचुअल सक्सेशन, लीगल एंटिटी, ये कंपनी का फीचर होता है, ठीक है ना, जो कि इस बिजनेस को दिया गया है। परपेचुअल सक्सेशन का मतलब होता है कि अगर पार्टनर्स को कुछ हो जाए तो बिजनेस को नुकसान नहीं पहुंचेगा, बिजनेस कंटिन्यू चलता रहेगा। लेकिन अगर जनरल Partnership होता, सिंपल Partnership होता 1932 वाला, उसमें अगर पार्टनर का कुछ होगा तो बिजनेस के ऊपर इफेक्ट होगा, बिजनेस भी बंद हो सकता है, ठीक है ना। इसका मतलब होता है बिजनेस जो है लंबे समय तक चलता रहेगा, कुछ भी हो जाए, ठीक है। Any change in the partnership of LLP shall not affect the existence, rights, liability of the limited liability partnership. अगर कुछ भी चेंज होता है, क्या होता है, कुछ भी चेंज होता है एलएलपी के अंदर तो उसके कारण बिजनेस के ऊपर कोई असर नहीं पड़ता है, बिजनेस जैसा चाहिए चलता रहेगा। Indian Partnership Act 1932 shall not apply to limited liability LLP, मतलब 1932 का जो कानून है वो इसके ऊपर अप्लाई नहीं होता है, वो अपना अलग कानून है, ये अपना अलग कानून है। मतलब कि अगर आपको इंडिया में Partnership का बिजनेस करना है तो आपके पास में दो चॉइसेस हैं, या तो आप इंडियन Partnership एक्ट 1932 के हिसाब से रजिस्ट्रेशन करवा लो, या तो भैया Limited Liability Partnership एक्ट 2008 के हिसाब से अपना रजिस्ट्रेशन करवा लो, आपकी मर्जी है, आपको जैसे करवाना है। अंतर क्या है, एक में लायबिलिटी अनलिमिटेड है, एक में लायबिलिटी लिमिटेड है, ठीक है। तो ठीक है दोस्तों, अब हम लोग देखते हैं Limited Liability Partnership एक्ट में और जनरल Partnership में क्या डिफरेंस है, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में इससे क्वेश्चंस आते आते हैं, ठीक है। अब देखो Partnership हो गया और Limited Liability Partnership हो गया। सबसे पहले अप्लीकेबल लॉ, इसमें जो आपका कानून है वो है इंडियन Partnership एक्ट 1932, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है ना। और इसका जो कानून है वो Limited Liability Partnership एक्ट 2008 है, ठीक है ना, ओके। अब दोस्तों इसमें रजिस्ट्रेशन करवाना ऑप्शनल है भैया, कंपलसरी नहीं है, ठीक है ना। आपकी मर्जी, करवाना है करवाओ, नहीं करवाना है मत करवाओ। इसमें रजिस्ट्रेशन करवाना कंपलसरी तो है ही है, और किसके पास करवाना है, रजिस्ट्रार ऑफ द कंपनीज के पास में करवाना है। क्रिएशन, ये बिजनेस बनाने के आपको बस एक एग्रीमेंट बना लो पार्टनर्स के साथ में, आपका आराम से हो जाएगा। और इसमें कानून की मदद से प्रॉपर आपको रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ता है, ठीक है ना, आसानी इसको बनाना आसान नहीं है, ठीक है।
इसमें आपके पास में बॉडी कॉर्पोरेट का मतलब आपका बिजनेस जो है कंपनी वाला फीचर नहीं है, बिजनेस की खुद की पहचान नहीं होती, बिजनेस जो है अपने पार्टनर से जाना जाता है, बॉडी कॉर्पोरेट का फीचर नहीं होता है। इसमें बॉडी कॉर्पोरेट मतलब कि कैन बिकम इट्स पार्टनर, मतलब कि देखो body body corporate can not become a partner, कोई कंपनी आपकी पार्टनर नहीं बन सकती, बट इसमें कोई कंपनी आपकी पार्टनर बन सकती है। सेपरेट लीगल एंटिटी मतलब कि बिजनेस की अपनी खुद की पहचान इसमें नहीं होती है, इसमें सेपरेट लीगल एंटिटी का फीचर नहीं होता है। इसका मतलब होता है बिजनेस की अपनी खुद की पहचान, और इसमें होता है, इसमें बिजनेस की खुद की पहचान होती है, पार्टनर्स की खुद की पहचान होती है, ठीक है ना। ओके, अब दोस्तों perpetual succession, partnership does not do not perpetual succession, मतलब कि पार्टनरशिप के अंदर परपेचुअल सक्सेशन नहीं होता, पार्टनर्स को कुछ होगा बिजनेस बंद हो जाएगा, ठीक है ना। और इसमें परपेचुअल सक्सेशन होता है, कोई पार्टनर आए कोई पार्टनर जाए, बिजनेस को असर नहीं पड़ेगा, बिजनेस चलता रहेगा लगातार, ठीक है। नंबर्स ऑफ पार्टनर, इसमें मिनिमम होते हैं दो और मैक्सिमम होते हैं पचास, इसमें मिनिमम होते हैं दो और मैक्सिमम की कोई लिमिट नहीं है, ध्यान रखना इस बात को, ठीक है। Ownership of the assets, firm can not own any assets, firm का कोई एसेट्स नहीं होता है, द पार्टनर जो होते हैं पार्टनर का एसेट्स होता है, ठीक है ना, पार्टनर ज्वाइंट ओनर होते हैं। The limited liability has an independent entity can own asset, भैया यहाँ पे जितने भी एसेट्स आते हैं वो बिजनेस के नाम पे आते हैं, यहाँ पे पार्टनर्स के नाम पे होता है। मतलब मानो अगर, अगर आपने ये बिजनेस बनाया तो आपके बिजनेस में जो भी एसेट्स है वो पार्टनर्स के नाम पे होंगे, सबके नाम पे होंगे, और इसमें कोई एसेट्स आया तो वो बिजनेस के नाम पे होगा। इसमें लायबिलिटी क्या होती है, अनलिमिटेड। अगर भैया बिजनेस को नुकसान पहुंचता है तो पर्सनल प्रॉपर्टी को बेचना पड़ेगा। किसको बेचना पड़ेगा भैया, पर्सनल प्रॉपर्टी को बेचना पड़ेगा, ठीक है ना। प्रॉपर्टी को यहाँ पे ये कहना आप लोग पर्सनल प्रॉपर्टी बेचना पड़ेगा, यहाँ पे पर्सनल प्रॉपर्टी को बेचना नहीं पड़ेगा, जितना आपने पैसा लगाया है उतनी ही आपकी लायबिलिटी होगी। तो भैया ये आपको फीचर्स याद रखना है, किसमें कितने पार्टनर्स होते हैं, क्या होता है, कैसे होता है और कब ये एक्ट आपका पास हुआ, ठीक है ना, बहुत इंपॉर्टेंट था ये। तो हमने आज देखा कि Limited Liability Partnership क्या होता है, डिफरेंस भी देखा दोनों के बीच में, और कौन कौन से फीचर होते हैं, कौन कौन से फीचर नहीं होते हैं। आपके एग्जाम में जो भी क्वेश्चन आएंगे आप आराम से कर जाओगे, ठीक है। तो दोस्तों वीडियो अगर पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं अपने नेक्स्ट पार्ट में। Thank you so much.